विशेश करकर जो लोग एक दुर्वाग्यपूर्ण गटना में मारे गए दजोरी के क्षेत्र में इनके आप्तजनों से मिलना और इनकी दूख में सहभागी होना यूदेश था परन्तु आज मौसम के कारण वह मैं पहुंच नहीं पाया है सभी के सभी साथों परिवारों के सभी सदस्यों के साथ मेरी टेलीफॉन पर बातचीत हुए है और क्यूंकि मौसम के कारण मैं जा नहीं सकता था तो टेलीफॉन के माध्यम से उनके दूख के अंदर सहभागी होने का मैंने प्रयास किया है उनकी जो बाते हैं उसको ध्यान से सुनी है एल जी स्री मनोज सिनहा जी भी मेरे साथ ही थे जब मैं बात कर रहा था उनका होसला पूरे देश के लिए उदार्ण रूप होसला था सभी लोगों का कहना था एक शेत्र हमारा है हम इसको नहीं छूड़ेंगे कुछ परिवार पाको क्युपाई कस्मीर से भी आये थे फिर भी डटकर लड़ने का मूड इतने बड़े हाथ से के बाद भी रदर्सित होना बहुत बड़ी बात है उसके बाद आज यहां पर सिक्यूरिटी एजन्सिस के सभी पहलू ओपर और सभी प्रकार की जितनी भी एजन्सियां जम्मु कस्मीर के सुरक्षा के लिए जिनकी भूमी का है वो सभी एजन्सियों के साथ विशेश कर जम्मु क्षेतर के सुरक्षा के इंतिजाम को लेकर एक डीटेल बैठक होई है आने वाले दिनों में एक बहुत सुरक्षित ग्रीड बनाने के लिए भी यहां पर चर्चा होई है मैं इतना ही कह सकता हूँ कि सुरक्षा एजन्सिया जहें जम्मु कस्मीर पुलीस हो बी एसेफ हो सी यार पी एफ हो जम्मु पुलीस का एसाईय का टीम हो या सैना हो इस सभी एजन्सिया सत्व प्रतिसत मुश्तेद है और विश्वास के साथ आने वाले दिनों में इन गटनाओं को रोकने के लिए इनका मनोवल भी बना हुआ है ये दोनों गटनाएं जो दो दिन में हुई उसकी जांच कले ही भारत सरकार ने एनाईय को सौंप दी है एनाईय और जम्मु पुलीस दोनों मिलकर इस गटना की जांच करेंगे जांच में एनाईय के साथ जम्मु पुलीस का पूरा इन्वल्मेंट होगा और विगट डेड़ साल में जितनी भी गटनाएं हुई हैं इस सारी गटनाओं को एक साथ रखते हुए इन टीम आतांकवादी गतिवीदियों की जांच उसकी उसी दाइरे में करेंगे इसके साथ साथ ओजी डबलीस के लिए भी अतांकवादी ग्रूपों के सपोर्ट सिस्टिम के लिए और उनके सुचना तंत्रक के लिए भी सभी पहलों पर आचर्चा हुई है पर कह सकते हैं कि संपोर्ट थ्री सिक्ष्टी डिग्री सुरक्षा का चक्र बनाने का आज सभी एजन्सियों ने भरोसा भी दिलाये है और इस पर चर्चा भी हुई है हमारी जितने भी सुचना की एजन्सियां है इनों ने भी अपनी घतिविदी को और टाइटन करने का फैसला भी बनाया है रन्लिती भी करी है मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में दिन लोगों ने भी ये घतना करी है उनको जम्मु कस्मिर पुलीस बहुत कम समय के इंदर नस्यत करेगी और उनको कानुन के दारे में लाकर कौट के सामने खड़ा करेगी इसके साथ साथ जम्मु क्षेत्र की पूरी सुरक्षा को चौक स्वावन करने के लिए जो एक्सेंट प्लान बना है ये टाइम पाउंड है और तीन महिने के अंदर हरक्षेत्र के अंदर सुरक्षा घ्रीड को मद्बूत करने का आज हैसला हुआ है मैं जम्मु के नागरिकों को इतना बरोसा दिला सकता हूं कि इनकी अतंगवादी ग्रूपों की मंसा जो भी हो परन्तु हमारी एजंसियां मुस्तेद होकर जम्मु की सुरक्षा करेगी धन्यवाद और उम्मु कंता हुआ है